हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में हम बात करेंगे HP की। सो HP जब जनरली हायर करती है तो वो हायर करती है Software Engineer या Software Developer की रोल के लिए for on the off campus और ऑन कैंपस। मतलब ऑफ कैंपस भी हायर करती है और ऑन कैंपस भी हायर करती है, इन दोनों पोजीशन के लिए जनरली जिनके लिए मैं अभी बात करने वाला हूँ। तो इनके हम डिस्कस करेंगे इसका इंटरव्यू प्रोसेस क्या होता है। तो सबसे प-, पहले इसके इंटरव्यू प्रोसेस में कुछ, इसके टेक्निकल इंटरव्यू में कुछ सब्जेक्ट है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो मैं लिस्ट करता हूँ। सबसे पहले है DBMS, फिर है OS, तीसरा नेटवर्क्स, चौथा है प्रोग्रामिंग एंड डेटा स्ट्रक्चर। ठीक है, इन पांच सब्जेक्ट से जनरली आपसे क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं आपके टेक्निकल इंटरव्यू में। तो मैं वन बाय वन की बात करता हूं कि HP का इंटरव्यू में आजकल क्या चल रहा है। सो HP में DBMS, OS और नेटवर्क्स के आजकल क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं इंटरव्यू में। साथ ही साथ HP के इंटरव्यू की डिफिकल्टी थोड़ी बढ़ चुकी है, मतलब पहले थोड़ा सा ईजी होता था, अब थोड़े से डिफिकल्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो DBMS, OS और नेटवर्क को प्रिपेयर करने के लिए आपको एक प्रॉपर प्रिपरेशन चाहिए, जिसके लिए अपन तीन चार वेबसाइट्स का यूज़ कर सकते हैं। जैसे है अपनी गीक्स फॉर गीक्स, ये बेस्ट साइट है, ठीक है, या आप इनके रोड मैप को फॉलो कर सकते हो, ठीक है, अ, Love babbar भैया के रोड मैप को आप फॉलो कर सकते हो। या साथ में मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ, आपकी जो अकेडमिक बुक होती है, तब आपने अगर अच्छे से नोट उसके बनाए हों तो अकेडमिक आपके नोट्स भी काम कर जाएंगे। इन तीनों से आप कुछ भी प्रेफर कर सकते हो इनसे, और इन तीनों के लिए ही आपको पूरा प्रिपेयर करना पड़ेगा, मतलब आप लगभग कोई टॉपिक नहीं छोड़ सकते, क्योंकि इन तीनों से काफ़ी, अ, काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपसे इंटरव्यू में पूछे जाने हैं और इजी नहीं पूछे जाएंगे, मीडियम डिफिकल्टी के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको इन तीन रिसोर्स में से किसी भी एक रिसोर्स से हर टॉपिक को प्रिपेयर करना है इन तीन सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। और इसमें से सबसे ज़्यादा मैं आपको कहूँ तो आप नेटवर्क्स पे भी HP के लिए ध्यान ज़्यादा देना, क्योंकि नेटवर्क्स ज़्यादातर लोग इग्नोर करके जाते हैं, लेकिन नेटवर्क्स के अच्छे खासे क्वेश्चन आजकल इंटरव्यू में पूछे जा रहे हैं HP में। तो ये तीन सब्जेक्ट आपको ऐसे प्रिपेयर करने हैं। साथ ही मैं बात करूं DBMS और OS की, तो DBMS में आपको पता ही है जनरल आपसे एक से दो SQL query, क्वेरी लिखवाई जा सकती है, एक से दो क्वेरी लिखवाई जा सकती है। साथ ही साथ में आपसे जॉइंस, प्राइमरी की, फॉरेन की, इन, इस टाइप से कुछ छोटी-छोटी डेफिनेशंस पूछी जा सकती हैं। ऐसे ही OS में सेमाफोर क्या होता है, डेडलॉक क्या होता है, पेजिंग क्या होती है, इस टाइप से कुछ आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो OS और DBMS में अ-, अगर आप मीडियम भी पढ़ के जाओगे तो काम चल जाएगा, अ, मतलब आपको हर टॉपिक के बेसिक डेफिनेशन वगैरह पता होनी चाहिए। ये इन तीन, ये तीन सब्जेक्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फोर्थ है प्रोग्रामिंग। प्रोग्रामिंग में और DSA में अगर मैं बात करूँ, एक ही में कंसीडर करते हैं इनको, तो, अ, मैं ये कहूँगा बेसिक हंड्रेड प्रोग्राम्स तो आपको आने ही चाहिए। बेसिक हंड्रेड, जब मैं प्रोग्राम्स की बात करूँ तो बेसिक हंड्रेड प्रोग्राम्स क्या हैं? बेसिक हंड्रेड्स वो हो गए जो हम लगभग अकेडमिक में पढ़ते हैं अपने, या अकेडमिक से थोड़े से हाई लेवल ऊपर। जैसे कि बिल्कुल छोटे में कहूँ तो L C M, H C F, ठीक है, L C M H C F हो गया आपका, और L C M H C F हो गया, स्टैक के हो गए, पुश पॉप, ठीक है, पुश पॉप इम्प्लीमेंट करना, एन क्यू डी क्यू, ठीक है, ये सारे इस टाइप के कुछ प्रोग्राम हो गए। पैरेंथेसिस बैलेंस चेक करना, तो इस टाइप के कुछ लगभग पचास प्रोग्राम छोटे छोटे होते हैं, पैटर्न्स वगैरह इंक्लूड करके। तो ये डेटा स्ट्रक्चर्स की मैं बात करूँ तो डेटा स्ट्रक्चर्स में आपको स्पेसिफिकली बताना चाहूँगा कि डीपी और रिकर्जन और ग्रीडी, इनसे क्वेश्चन पूछे जाने की उम्मीद काफ़ी का, काफ़ी कम है, लगभग कम क्वेश्चन पूछे जाते हैं ज़्यादातर जितना मैंने देखा। And graphs, graphs obviously graph से तो बिल्कुल क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ये आप ये आप श्योरिटी से ले सकते हैं मेरे से। आपसे जनरली जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो होते हैं लिंक लिस्ट पे, मैं डीएसए की बात कर रहा हूँ, तो आपको लिंक लिस्ट काफ़ी अच्छे प्रिपेयर करनी है, ठीक है। एक तो आपकी लिंक लिस्ट हो गई, दूसरा आपको प्रिपेयर करना है स्टैक, ठीक है, इनके मैं नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बताऊंगा। क्यू, जिन पे सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। हीप, सर्चिंग, सॉर्टिंग, ठीक है, ये कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जिनसे आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या स्लाइडिंग विंडो हो गया, ठीक है। तो ये चीज़, ये कुछ टॉपिक मैं लिख रहा हूँ, तो इनसे लगभग मेरे हिसाब से लीट कोड ईजी लेवल के आपसे क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, इससे ऊपर नहीं आएगा। लीट कोड मीडियम बड़ी मुश्किल में हो सकता है कि अगर वो पूछे तो पूछे, वरना लीट कोड ईजी इसका लेवल आप समझ सकते हो, लगभग क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर टॉपिक के आपको लगभग मैं कहूँगा टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन अगर आप लीट कोड पे कर लो तो इनफ है मेरे हिसाब से। टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन इन सब के कर लो, मेरे हिसाब से काम हो जाएगा, ठीक है। तो इस पर अगर आपको थोड़ी और कोई गाइडेंस चाहिए हो प्रॉपरली तो आप कमेंट सेक्शन वगैरह में बताना, मैं सेपरेट वीडियो भी बना सकता हूँ डीएसए के लिए, क्योंकि मैं इस वीडियो को एक ओवरऑल समरी के टाइप में रखना चाहता हूँ। अब बात करेंगे जो इंटरव्यू में पूछा जाता है वो सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है आपके प्रोजेक्ट्स, ठीक है। प्रोजेक्ट्स और एचआर क्वेश्चन वो हमको कैसे प्रिपेयर करने हैं, तो वो हम एक बार देख लेते हैं। तो ये सब मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा कि क्या-क्या पूछा जाता है। मैंने एक ओवरव्यू दिया है कि आजकल HP के इंटरव्यूज़ में क्या पूछा जा रहा है। तो अब बात करते हैं प्रोजेक्ट्स की, ठीक है। इससे आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो प्रोजेक्ट्स के क्वेश्चन क्या होते हैं, मतलब एक इंटरव्यू में आपसे प्रोजेक्ट से रिलेटेड क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसके लिए मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, इसमें सारे मैंने टॉपिक कवर करे हैं कि एक प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपसे क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, तो वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं कि प्रोजेक्ट्स पे क्या ओवरऑल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं किसी इंटरव्यू में। साथ ही में लास्ट टॉपिक बचा हमारा एचआर क्वेश्चन। तो एचआर क्वेश्चन की ऑलरेडी एक पीडीएफ रेडी है जिसमें सारे क्वेश्चंस के सॉल्यूशन भी अटैच हैं, तो वो भी आपको एक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी Faq HR question करके, तो उसमें से जाके पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, तो उसमें आपको सारे क्वेश्चन विद सॉल्यूशन मिल जाएंगे। तो ये दोनों चीज़ आपकी प्रिपेयर हो चुकी है, इस पर आपको ध्यान देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी हमने बना रखा है। तो ये पूरा प्रोसेस है HP का। जितना मेरे पे अपडेट है कि आजकल क्या पूछा जा रहा है, तो वो ये कुछ ऐसा ऐसा है। आई होप आपको हेल्प हुई होगी, और नेक्स्ट वीडियोस के लिए सजेशन आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं, एंड सारी लेटेस्ट कंपनी के अपडेट्स जानने के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। Thank you.